हे गाइस, वैसे स्टूडेंट जो अभी सेकेंड राउंड में एलिजिबल नहीं हो पा रहे हैं, जिन्होंने फर्स्ट राउंड में अपना पेमेंट नहीं किया था, तो अभी उन लोगों को सेकेंड राउंड में एलिजिबल नहीं होने दिया जा रहा, मतलब वो सेकेंड राउंड के लिए अभी एलिजिबल नहीं है। तो इस चीज़ के लिए, और जबकि मैंने ही अपने वीडियो में बताया था इससे पहले कि मतलब बच्चे जो पेमेंट नहीं कर रहे हैं वो सेकेंड राउंड के लिए एलिजिबल है। तो फिर अभी तो यहाँ पे तो मेरा बात झूठा हो गया, मैं गलत बन गया। लेकिन किसी भी डिसीजन डिसीजन को लेने से पहले या फिर हमारे बारे में कुछ सोचने से पहले इस वीडियो को पूरा देखें, जो भी मैं बता रहा हूँ उसको ज़रा ध्यान से सुनें। देखो, मैं कुछ भी अगर बताता हूँ या फिर हमारी टीम आपको कुछ भी समझाती है, बताती है, तो उसके पीछे आ, हम लोगों का मतलब हम लोग बात कर चुके होते हैं ऑलरेडी Nchm में किसी न किसी से। तो Nchm वालों का ही बताना था। मैंने एक बार कॉल पे भी बात किया था, तो उन्होंने बताया था कि ऐसा है कि मतलब फर्स्ट राउंड में आ, जिसका नहीं है, मतलब जो फर्स्ट राउंड में फ़ी पे नहीं किया वो सेकंड राउंड के लिए एलिजिबल है, लेकिन बस वही है कि उसका जो फर्स्ट राउंड का सीट है वो इसमें सिक्योर नहीं होता है, जैसा कि पिछले तीन साल से चलता आ रहा है। पिछले साल भी ये ये रूल पिछले साल भी नहीं था, ना ही 2019 में था, ये सिर्फ अभी 2021 के लिए, 2021 के लिए ये रूल है। और मैं आपको बता दूं कि Nchm का जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन होता है उस पर जो चीज़ मेंशन किया होता है, कई बार वो चीज़ प्रॉपर तरीके से नहीं होता है। जैसे कि 2019 में और 2020 में, 2020 का जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है, अगर आपको कहीं से मिल जाए तो आप वहाँ पे देख लेना। उसमें ये था कि आप अपना कैटेगरी चेंज नहीं कर सकते हो, मतलब अगर आप जनरल में हो तो आप उसको अगर जनरल ईडब्ल्यूएस करना चाहते हो तो वो आप नहीं कर सकते हो अगर आपने एक बार जनरल भर दिया है तो। लेकिन लास्ट ईयर ही मैंने कांटेक्ट किया था Nchm से और बाकी सारी चीज़ें बात हुई थी। फिर वहाँ पे मैंने एक वीडियो बनाया और अपने वीडियो में बताया था कि आप लोग चेंज कर सकते हो, जबकि वो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन पे क्लियरली लिखा हुआ था कि आप अपना जो कैटेगरी है उसको चेंज नहीं कर सकते। लेकिन पिछले साल भी बच्चे अपना कैटेगरी चेंज किए हैं और इस साल भी 2021 में भी स्टूडेंट अपना कैटेगरी चेंज कर रहे हैं, मतलब किए भी थे। बहुत सारे स्टूडेंट को पता होगा जिन्हों मतलब जिन्होंने अपना कैटेगरी चेंज किया है। और मैंने अपने वीडियो में ये बताया था कि कैटेगरी को किस तरह से चेंज करना है और कैटेगरी जो है उसको चेंज करने का ऑप्शन दिया जा रहा है। तो ये चीज़ें हैं। और मतलब हमने हर तरफ बात किया था कि मतलब कैसे क्या सेकंड राउंड में होगा, जो बच्चा फर्स्ट राउंड में पेमेंट नहीं करता है तो क्या वो एलिजिबल हो गया या नहीं होगा। हाँ, ऑब्वियसली सीधी सी बात है कि इन्फॉर्मेशन बुलेटिन पे लिखा हुआ था कि अगर आप पेमेंट नहीं करते हो तो आप एलिजिबल नहीं होगे। तो वही वही चीज़ मैं आपको अभी बता रहा हूँ कि कई बार क्या होता है, जो कुछ वहाँ पे मेंशन किया गया होता है वो प्रॉपर तरीके से नहीं होता है। अब यहाँ क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो Hotel Management Helper को फॉलो करते हैं और जो भी वीडियोस यहाँ Hotel Management Helper में बताया जाता है सेम उसी प्रोसेस से वो अपना Counselling का पूरा प्रोसेस करते हैं। तो मेरे उस वीडियो को देखने के बाद बहुत से बच्चों ने अपना फ़ी पे नहीं किया, फर्स्ट राउंड का फ़ी पे नहीं किया था, जिसकी वजह से अभी वो सेकेंड राउंड के लिए एलिजिबल नहीं है तो उसके लिए बहुत बहुत सॉरी क्योंकि देखो मैं भी अपने मन से कुछ नहीं बोल रहा था, मुझे भी Nchm की तरफ से वही बोलने को बोला गया था। मतलब कि जब मैंने बात किया तो उन्होंने बताया कि आ, मतलब वहाँ पे मेंशन ज़रूर है Counselling एंड एडमिशन प्रोसेस वाले, मतलब कि इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में मेंशन ज़रूर है, लेकिन ये पिछले आ, पिछले बार भी ऐसा ही हुआ था कि सेकंड राउंड में बच्चा एलिजिबल है, अगर फर्स्ट राउंड में पेमेंट नहीं किया तो वो सेकंड राउंड में एलिजिबल है। बस यही होता है कि आपका जो फर्स्ट राउंड का सीट है वो सिक्योर नहीं रहता है। तो बस उसी के अकॉर्डिंगली मैंने वीडियो बनाया, वीडियो में ही मैंने वही चीज़ बोला, आप लोगों को अगर याद होगा तो। इसीलिए कई सारे बच्चों ने अपना पेमेंट नहीं किया, जिसके वजह से अभी वो सेकेंड राउंड के Counselling के लिए एलिजिबल नहीं हो, हो रहे हैं। तो अब वैसे स्टूडेंट के लिए क्या होगा, क्या ऑप्शन है, क्योंकि बच्चे बहुत परेशान हैं। तो देखो इसका सॉल्यूशन बस एक यही है कि अब आपको सबसे पहले तो कुछ भी बहुत बड़ा लॉस नहीं लगा है। हाँ मैं ज़रूर झूठा साबित हो गया यार यहाँ पे, लेकिन सच बताऊँ तो मेरा कोई इस तरह का खास इंटेंशन भी नहीं था। और क्योंकि मैं जो भी वीडियो लाता हूँ कोई भी इन्फॉर्मेशन तो पहले क्रॉस चेक करता हूँ, लेकिन इस बार मेरा क्रॉस चेक भी गलत निकला। और Nchm वालों मतलब जिन्होंने भी मुझे बताया था उनको ये ज़रूर समझ लेना चाहिए था कि आप जिनको बता रहे हो उनके थ्रू हज़ारों बच्चे, या यूँ बोल लें कि Nchm Counselling के मैक्सिमम बच्चे तक वो बात जाता है, तो ज़रा ये चीज़ समझ के उनको बोलना चाहिए था। खैर अब बात यहाँ पे करते हैं कि आगे सॉल्यूशन क्या है, करना क्या होगा, क्या करना चाहिए। तो देखो सेकंड राउंड के लिए अब वो बच्चे एलिजिबल नहीं है जो फर्स्ट राउंड में पेमेंट नहीं किए थे। बाकी आगे बात हम आपको करते हैं कि अब उनके लिए होना क्या है, क्या बेस्ट रहेगा। तो अब आप थर्ड राउंड के लिए, मतलब थर्ड राउंड का जो Counselling है उसके लिए एलिजिबल हो, नो डाउटेडली। आप थर्ड राउंड के Counselling में अपना जो भी प्रोसेस है, अपना एडमिशन का प्रोसेस, Counselling Counselling का प्रोसेस, वो सब कुछ आप वहाँ कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मतलब आपका सीट रखा हुआ है, सच बताऊँ तो सीट इतने खाली हैं कि कॉलेज वाले खुद परेशान हो रखे हैं कि उनका सीट कैसे फुल होगा। इसलिए घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, सीट बहुत सारे खाली हैं और आपको सीट मिल जाएगा। अगर आप अपने रैंक के अकॉर्डिंगली Counselling करते हो तो आपको आपका सीट लेने से कोई नहीं रोक सकता। इसीलिए सेकेंड राउंड में अगर आप एलिजिबल नहीं हो पाए हो तो कोई आ, सच बताऊँ तो बहुत ज़्यादा बड़ा कुछ इशू नहीं हुआ है अभी तक। आप थर्ड राउंड Counselling के लिए एलिजिबल हो, थर्ड राउंड के Counselling में आप अपना Counselling कर सकते हो, कोई घबराने की बात नहीं है, बिल्कुल भी आप परेशान मत हो, स्ट्रेस मत लो। थर्ड राउंड में हम लोग Counselling करेंगे और थर्ड राउंड में अपना डिज़ायर कॉलेज अपने रैंक के अकॉर्डिंगली हम लोग ले सकते हैं। बस यही है अभी हम लोगों के पास, और कोई दूसरा ऑप्शन यहाँ पे नहीं है। जहाँ तक मैंने बात किया, मैंने पता करने की कोशिश करी, आगे अभी सेकंड राउंड के लिए कुछ भी नहीं हो सकता। जो भी है अब हम लोग थर्ड राउंड में अपना अपने Counselling को बेहतरीन तरीके से करेंगे। आशा करता हूँ कि आपका जो प्यार और सपोर्ट है Hotel Management Helper के लिए वो इसी तरह से बना रहेगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।